जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब दोस्तों? आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाली हूँ, आपके शरीर में ये तीन चीज़ होती है जो मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ। ध्यान से सुनना, वीडियो को एंड तक देखना, तभी आप लोगों को समझ में आएगा और पता चलेगा, ठीक है? तो दोस्तों, बिना स्क्रिप्ट किए वीडियो को आप लोग मत देखना, क्योंकि फिर आपके समझ में नहीं आएगा, फिर आप लोग मुझसे कमेंट करोगे कि आपने तो कुछ बताया नहीं, तो ये आपकी गलती होती है। मैं तो आपको सब कुछ बता रही हूँ अपनी तरफ से। तो आप लोगों को अगर आपके शरीर में ये तीन चीज़ होती है जो मैं आपको बताने वाली हूँ, तो समझ लेना कि आपके साथ माता काली रहती है। ये माता काली की निशानियाँ होती है जो कि आप लोगों के शरीर में और आपके साथ ऐसा होता है तो समझ लेना कि आपके साथ माता काली साक्षात विराजमान है। तो चलिए दोस्तों, बताने से पहले मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को subscribe to like share comment ज़रूर कर देना, क्योंकि इस चैनल पे आपको ऐसी ऐसी जानकारी आगे आगे मिलती रहेगी जो आज तक आपको कहीं भी और किसी भी चैनल पर नहीं मिली होगी। तो दोस्तों, अगर आप लोग भी माता काली की पूजा पाठ करते हैं, माँ काली के जाप करते हैं, माँ काली का हवन करते हैं, माँ काली की सिद्धि साधना, सब कुछ जो जो मतलब पूजा पाठ से रिलेटेड है आप वो चीज़ करते हो, तो आपके साथ ये तीन चीज़ ज़रूर होती होगी आपके शरीर में जो मैं बताने वाली हूँ। यदि आपके होती है तो कमेंट में ज़रूर मुझे बताना, और जिनकी जिन जिनके होती है वो व्यक्ति ज़रूर कमेंट करके बताएं मुझे। तो पहली चीज़, अगर आप मान लो कोई सपना देख रहे हो, ठीक है, तो यानी कि मान लो आप पाँच मिनट के लिए सो गए हो, आपकी आँख लग गई है, तो आपने कुछ सपना देखा है जो कि मान लो ऐसा सपना है कि आप सपने में सोचो कि ये रियल में मैं ऐसा कर रहा हूँ, ठीक है, ऐसा सपना आपको कुछ इस तरीके का सपना दिखे कि आपको ऐसा लगे कि मैं रियल में ही ऐसा कर रहा हूँ। जैसे मान लो आप एक पेड़ पे हो, ठीक है, पेड़ पे से कुछ तोड़ रहे हो, वो भी सपने में, आप तो सो रहे हो, सपने में आपको ऐसा दिख रहा है कि पेड़ पे से आप कुछ तोड़ रहे हो, तो अब आप पेड़ पे से गिर जाते हो, तो आप लोगों को तुरंत ऐसा लगेगा, आप जैसे गिरोगे तो एकदम से आपकी आँख खुल जाएगी, फिर आपको ऐसा लगेगा कि मैं सच में गिर गया, है ना। ऐसे होता है ना सच में कि मैं सच में गिर गया, मतलब फिर खड़े होके देखते हैं तो ये तो यार सपना था। अगर ऐसा आप लोगों के साथ होता है तो जो वो आपके पास शक्तियाँ होती है ना, वो काली माँ की शक्ति विराजमान रहती है आप लोगों के साथ, तो वो ही शक्ति आपको ऐसे अनुभव कराती रहती है जो मैंने आपको बताए हैं। यदि आप लोगों के साथ ऐसा होता है जो कि आप सपना देख रहे हो, आपको लगता है रियल है और रियल में आपके पैर आदि फड़कने लगते हैं, तो समझ लेना कि आपके साथ माता काली की शक्ति विराजमान है। और दूसरी चीज़, दूसरी चीज़ ये है दोस्तों, यदि आप पूजा पाठ माता काली की करते हैं, उनका जाप करते हैं और उसके साथ साथ माँ के सभी पूजा पाठ, भोग प्रसाद जो जो आप लोग चढ़ाते रहते हैं, ठीक है, करते तो हैं पूजा पाठ, तो कभी कभी आपके साथ आपके शरीर के जो अंग है, यानी कि जो सर है, आपके सर में कभी ना कभी दर्द महसूस होता है। जैसे मान लो, मैं क्या बताऊँ आपको, जैसे मान लो एक महीने के बाद मेरे दर्द उठ गया सर में, ठीक है, वो दर्द जो होता है वो ज़्यादा दर्द नहीं होता, तेज़ वाला दर्द नहीं होता, मतलब ऐसा होता है जैसे मैं क्या बताऊँ आपको, जैसे कि मान लो हमारे जैसे कोई चोट लग जाती है तो वो पक जाती है, ठीक है, पकने के बाद फिर वो उसमें से जो पीप भर जाती है वो लुप लुप करती है, लुप लुप, है ना, इस तरीके से करती है। तो वैसे ही हमारे सर में भी लुप लुप सी होने लगती है। यदि आप लोगों के साथ ऐसा होता है, लुप लुप सर में रहती है, हल्का फुल्का सा दर्द महसूस रहता है, तो आपके साथ भैया माता काली की शक्ति विराजमान है। माँ काली आपके साथ साक्षात रहती है, तभी आपके साथ ऐसा हो रहा है। और तीसरी चीज़ तीसरी चीज़ ये होती है दोस्तों कि जब आप लोग माता काली की पूजा पाठ करते हैं तो आपके हाथों में, यानी कि दोनों हाथों में आपके गुलगुली सी महसूस होने लगती है। जब मन मान लो आप माता काली को भोग चढ़ा रहे हो या फिर आप माला लेके बैठे हो हाथ में जाप करने के लिए, हैं, तो फिर उस तरीके से आपके हाथ में एकदम गुलगुली सी होने लगेगी, यानी कि जो आपकी हथेली है उसमें भी गुलगुली होएगी, आपकी जो उंगली है उसमें भी गुलगुली होने लगेगी। यदि आप लोगों के साथ ऐसा होता है तो समझ लो कि आपके साथ माता काली विराजमान है। जिन भक्तों के साथ माता काली विराजमान रहती है, ये सब उन्हीं के साथ होता है। और ये जो गुलगुली है ये आपके उसी वक्त होएगी जब आप पूजा पाठ करेंगे और जाप करेंगे और जो भोग है माता काली का हवन में देंगे या फिर कंडे की अक्यारी पर या फिर कपूर के ऊपर जब आप भोग देंगे तो तब ही आपके गुलगुली होएगी, वैसे रेगुलर नहीं होएगी, तब ही होगी बस। तो अगर ये तीन चीज़ आपके साथ होती है और आपके शरीर में होती है तो आप लोग इस बात को आज से ही नोट कर लो कि आप लोगों के साथ माता काली रहती है। ये अनुभव उन्हीं व्यक्तियों के होते हैं जिनके साथ माता काली विराजमान रहती है। तो चलिए दोस्तों, मैंने आप सभी को बिल्कुल अच्छे से समझा दिया है और अब हम आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय माँ काली, हर हर महादेव, जय माता की, ओम नमः शिवाय।